क्या हो गया? दस पंद्रह रिट्वीट मारा, ब्लॉक कर दिया। अरे भाई साहब, ट्विटर कभी कभी करते। खैर अब मेन टॉपिक पे आते हैं। रॉबर्ट हुक ने खोज किया था कोशिका की खोज। किसने किया? Robert Hooke. किसी भी छोटे चीज को किस चीज से पकड़ के निकाला जाता है? हुक से। देखते हैं कोई कोई छोटा चीज हो जाता है उसे किस चीज से निकाला जाता है? हुक से। कभी कभी कानून में खोटी उटी हो जाता है तो डॉक्टर से नहीं, वो हुक हुक से निकाल देता है, वो रख ले रहता है चिमटा। तो उसी तरह छोटी चीज को किससे निकाला जाता है? हुक से। तो याद कैसे रखेंगे? कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक, रॉबर्ट हुक। लेकिन जीवित कोशिका की खोज Antony von Leeuwenhoek, Antony von Leeuwenhoek. बस हॉक याद रखिए ना, हुक हॉक। खोज मरल कोशिका खोज हुक, जीवित का Antony von Leeuwenhoek, Antony von Leeuwenhoek, Antony von Leeuwenhoek. इन्होंने देखा कि शरीर की सबसे छोटी इकाई कोशिका है। कोशिका का अध्ययन साइटोलॉजी कहलाता है। कोशिका की खोज करता लीवन रॉबर्ट हुक थे, लेकिन जीवित कोशिका की खोज एंटोनी वॉन लीवेनहॉक ने किया था। लेकिन इन लोगों ने कोशिका खोज कर चले गए। अब लोगों ने पूछा कि भैया ये कोशिका का करना क्या है, तो किसी को कुछ पता ही नहीं कि करना क्या है। तब आए थे स्लाइडेन एवं स्वान, नाम था उनका स्लाइडेन एवं स्वान। उन्होंने कोशिका सिद्धांत दिया। पूरा नाम क्या दोनों लोग का? स्लाइडेन, स्लाइडेन एवं स्वान। स्लाइडेन एवं स्वान ने कोशिका का सिद्धांत दिया और कहा कोशिका के सिद्धांत में कि पूरा शरीर कोशिकाओं से मिलकर बना है। ये कोशिका जो है ये शरीर की इकाई है, इसी से कोशिका मिलकर बना है। जिस तरह से बुंदिया जो होता है, बुनिया, छोटा छोटा बुनिया सान के बना के और उसको गुलिया दीजिए तो क्या बन जाता है? लड्डू। क्या बन जाता है? लड्डू। वैसे ही छोटी छोटी लड्डू के लिए कोशिका क्या हो जाएगा? बुनिया। लड्डू के लिए कोशिका बुन, उसकी इकाई वही हो जाएगा। जिस तरह ये क्लासरूम किससे मिलकर बना है? आप लोगों से मिलकर बना है, तो इस क्लासरूम की इकाई कौन हो जाएंगे? आप हो जाएंगे। आप लोग समझ, बोलता है बच्चे लोग, बच्चा है तुम, <laughs> कह रहा है कि हम बच्चे लोग, ग्रेजुएशन में आ गया हम बच्चे लोग। ये सब लड़की का रहन होता है। <laughs> बुढ़ौतियों में कहती थी अभी तो हम बहुत छोटे हैं। <laughs> चलो भाई ध्यान से देखो, कोशिका सिद्धांत किसने दिया था? स्लाइडेन एवं स्वान। क्या कहा कि पूरा शरीर छोटी छोटी कोशिकाओं से मिलकर बना हुआ है। जिस तरह से आप देखिएगा, आप घर बनाइएगा ना तो सब घर में सबसे पहले क्या लगता है? ईंट। उसी तरह शरीर में सबसे पहले क्या लगता है? कोशिका। कोशिका। ईंट को जोड़ेंगे क्या बनेगा? दीवार। ईंट को जोड़ेंगे तो दीवार। भाई बिना ईंटे का दीवार बन जाएगा नहीं। तो देखिए दुनिया हमेशा मेन चीज को याद रखती है। किसी दीवार को बनने में सीमेंट का भी योगदान है, बालू का भी योगदान है, ईंटे का भी है, लेकिन मेन योगदान किसका है? ईंट का। मेन योगदान ईंट का। तो उसी तरह जब कोशिकाओं को मिलाते हैं तो क्या बन जाता है? उत्तक।
टिश्यू। उत्तक यानी टिश्यू। जिस तरह ईंट को मिलाए तो दीवार, कोशिका को मिलाए तो उत्तक, कोशिका को मिलाए तो उत्तक। एक बात बताओ, एक ईंटा ऐसे जोड़ते हैं, एक ईंटा ऐसे जोड़ देते हैं, एक इस तरह से जोड़ देते हैं, एक ऐसे जोड़ देते हैं, क्या दीवार बनेगा? <laughs> कौन दीवार बनेगा? उसी तरह से उत्तक बनने के लिए एक ही टाइप की कोशिकाओं का बना रहना ज़रूरी है और एक फिक्स सीक्वेंस में रहना ज़रूरी है। यही सब सिद्धांत किसने दिया था? स्लाइडेन एवं स्वान ने। अच्छा, दीवार को आगे बढ़ाएँगे तो क्या बनता है? कमरा। कई को दीवार को बना देंगे तो कमरा, उत्तक मिला देंगे तो अंग बन जाएगा। क्या बन जाएगा? अंग। जैसे आंख, नाक, कान, हार्ट, दिल, गुर्दा, फेफड़ा, ये सब क्या है? अंग है सब। अब कमरे को मिला देंगे क्या बन जाएगा? घर। घर जब तक घर नहीं बन गया तब तक कोई भी चीज सुव्यवस्थित नहीं है। अंगों को एक जगह ले आके मिला देंगे तो शरीर बन जाएगा। क्या बन जाएगा? शरीर। तो ये कोशिका सिद्धांत किसने दिया? स्लाइडेन एवं स्लाइडेन एवं स्लाइडेन एवं स्वान। चलिए, कोशिका, कोशिकाओं के समूह को क्या कहेंगे? उत्तक। उत्तक से अंग, अंग से शरीर। इंग्लिश में बोलेंगे तो सेल, टिश्यू, ऑर्गन, पूरा बॉडी बन गया। ऑर्गन के बाद बॉडी बन गया। स्लाइडेन एवं स्वान ने इन लोग का सिद्धांत दे दिया। आगे बढ़ जाएं, अगला देखते हैं सबसे बड़ा कोशिका और सबसे छोटा कोशिका। ये दो चीज हमेशा biology में आपको डिस्टर्ब करेगा कि biology जब पढ़ेंगे तो आपको दो चीज पूछे, एक मानव शरीर में सबसे बड़ा सबसे छोटा, एक ओवरऑल पृथ्वी पर हर एक जीवों में सबसे बड़ा सबसे छोटा। तो ओवरऑल सबसे बड़ा जो होता है शुतुरमुर्ग का अंडा, शुतुरमुर्ग का अंडा। अब देखिए अंडा जब भी किसी भी चीज का, मुर्गी का भी आप लोग ज्यादातर तो इधर मुर्गी का अंडा खाता है, इधर शुतुरमुर्ग का अंडा इतना बड़ा होता है। नारियल पानी देखें, डाब, नारियल का डाब, उसको व्हाइट कर दीजिएगा तो शुतुरमुर्ग का अंडा हो जाएगा। उतना बड़ा अंडा होता है शुतुरमुर्ग का। तो बड़ा शुतुरमुर्ग होता भी तो है, ऑस्ट्रिच बोलते हैं इंग्लिश में, उसे क्या कहते हैं? ऑस्ट्रिच। तो ऑस्ट्रिच का जो अंडा होता है उसकी कोशिकाएं बहुत बड़ी होती हैं। आप इवन अपने यहाँ जो अंडा लेते हैं मुर्गी का, उसका पीला वाला एरिया हिस्सा देखेंगे ना तो एक दूसरे से बड़ा लम एकदम लिबिर लिबिर होता है। नहीं, लिबिर लिबिर नहीं समझता है तुम्हें, सीबीएसई वालों को समझाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। लिविर लिविर मतलब होता है लुब्रिकेंट टाइप का होता है, मतलब एक दूसरे से एकदम लसराइल रहता है। तो बड़ा बड़ा कोशिका जो है ना, वही क्या है, शुतुरमुर्ग के अंडा। तो शुतुरमुर्ग का अंडा और खतरनाक होता है। अंडवा फोड़िएगा ना तो जो व्हाइट वाला एरिया होता है, प्रोटीन वाला, वो इधर उधर फैल जाता है और गोलका एक के जगह बैठल रहता है। फोड़ दिया ससुरा हमको, देखते हैं तवा हुआ पर, तो उसको फेंटना पड़ता है, नहीं तो बैठले रहेगा वहां पे, क्योंकि वो बड़ी कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। तो सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग का अंडा, शुतुरमुर्ग का अंडा, किसी को कोई दिक्कत नहीं। सबसे छोटा माइकोप्लाज्मा, सबसे छोटा माइकोप्लाज्मा, सबसे छोटी कोशिका माइकोप्लाज्मा। आगे बढ़ जाएं, ये ओवरऑल में हो गया। अब आ जाएगा मानव में, किसमें आ जाएगा? मानव में। तो मानव में जहां आ जाएगा तो मानव में देखिए, महिला स्त्री पुरुष दोनों मानव कहलाते हैं।
मेल फीमेल दोनों मानव कहलाते हैं जी। आप लोग भी मानव की श्रेणी में आइएगा लोग, पता था ना पहले? चलिए ठीक, हम बता दिए हमको। तो देखिए, मानव में सबसे बड़ा, सबसे छोटा और सबसे लंबा बात आ जाता है। तो मानव में सबसे बड़ा, सबसे लम, मतलब सबसे बड़ी, सबसे छोटी कोशिका। देखिए सबसे बड़ी कोशिका होती है ओवम। किसका होता है? ओवम। ओवम केवल फीमेल में पाया जाता है। ओवम किसमें पाया जाता है? फीमेल। ये रिप्रोडक्टिव सिस्टम में पढ़ेंगे हम लोग। ओवम जो होता है वो फीमेल में पाया जाता है। जब ये ओवम का ए, मतलब डेट कंप्लीट हो जाता है तो इसका ज्यादा दिन लाइफ नहीं रहते हैं, फिर वो मेंस्ट्रुएशन साइकिल द्वारा शरीर से बाहर चला जाता है। सबसे छोटा कोशिका अगर कहेंगे तो स्पर्म होता है। तो ये स्पर्म किसमें पाया जाता है? मेल में पाया जाता है। तो मानव में कहेगी सबसे बड़ी कोशिका तो ओवम, और मानव में छोटा स्पर्म। अब देखिए छोटा बड़ा, अब जैसे लाल, आप ताज इसकी बात करेंगे कुतुब मीनार का, तो कुतुब मीनार ससुरा ना बड़ा है ना छोटा है, वो क्या है? लंबा है। उसी तरह हमारे ब्रेन की जो कोशिका होती है वो सबसे लंबी कोशिका होती है। सबसे लंबी कोशिका किसकी होती है? ब्रेन की। ब्रेन को क्या कहते हैं? न्यूरॉन कहते हैं। क्या कहेंगे? न्यूरॉन। इसलिए ब्रेन के डॉक्टर को न्यूरोलॉजिस्ट कहते हैं। ब्रेन के डॉक्टर को न्यूरोलॉजिस्ट के नाम से जानते हैं। आगे बढ़ जाए, मानव में सबसे बड़ी कोशिका ओवम, ओवम को अंडाणु कहते हैं। छोटी स्पर्म, स्पर्म को क्या कहते हैं? शुक्राणु कहते हैं। स्पर्म को क्या कहते हैं? शुक्राणु कहते हैं। किसी को कोई दिक्कत नहीं। सबसे लंबी कोशिका ब्रेन, सबसे लंबी कोशिका ब्रेन। अब हर कोशिका में ना एक क्षमता होती है, ध्यान से समझिए, रिकवरिंग पावर होती है। जितनी भी हमारी कोशिका हैं उनके अंदर सेल्फ रिकवरी की एक क्षमता है, वो खुद से क्या हो जाते हैं? ठीक हो जाते हैं। मतलब एक तरह से कहिए इलास्टिक का गुण होता है। जैसे किसी छड़ को मोड़िएगा, छोड़ेंगे तो फिर अपने जगह पे चला जाता है। तो एक सेल्फ रिकवरी की क्षमता होती है, ये सबसे ज्यादा, उसे हम लोग कहते हैं पुनर्निर्माण या कोशिका विभाजन, कोशिका विभाजन या पुनर्निर्माण या रिकंस्ट्रक्शन, रीजनरेशन, ये सारी चीजें होती है पुनर्निर्माण। पुनर्निर्माण। तो पुनर्निर्माण की क्षमता सबसे ज्यादा कहीं होती है तो लीवर में होती है। पुनर्निर्माण की क्षमता सबसे ज्यादा किसमें होती है? लीवर में। दाहिनी साइड यहाँ पे क्या होता है? लीवर होता है। अगर लीवर में किसी को चाकू मार देंगे ना तो उसको चाकू निकालिए नहीं, उसको इसे लेके चलिए डॉक्टर के पास, उसको कहिए कि मार दिया, इसे चाकू मार दिया, निकाल दीजिए इसको, निकाल देगा आपको, सही हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन सबसे कम विभाजन किसमें होता है? न्यूरॉन यानी ब्रेन में। सबसे कम विभाजन ब्रेन। अब ब्रेन किसका बना होता है? न्यूरॉन। ब्रेन किसका बना होता है भैया? न्यूरॉन का होता है। तो आप बताइए सबसे जल्दी कौन सा अंग शरीर का ठीक हो जाएगा? लीवर। सबसे तेज कोशिका विभाजन लीवर। इसलिए किसी को कोई चाकू आपको मारने आए ना तो दहिना थमा दीजिएगा, इधर मार दे, इधर मत मरवा लीजिएगा इसे, नहीं तो दिक्कत हो जाएगा। कोई चाकू मारने आए तो क्या कहिएगा? रुक रुक, हम तुमको बताते काम, यहाँ मारे तुम, ऐसे मारे यहाँ। समझे क्यों? क्योंकि आपके बचने की संभावना क्या हो जाएगी? ज्यादा हो जाएगी। और इधर उधर मार दिया तो दिक्कत हो जाएगी। और कहीं गलती से मारने वाला भी मेरे ही बैच का रहेगा तो मार के इसे इसे होड़ देगा।
सब तरह लीवर निकल गया यहाँ। किसी को दिक्कत? तो सबसे तेज कोशिका विभाजन क्या होता है? किसमें? लीवर में होता है। और सबसे कम कोशिका विभाजन ब्रेन। इसका मतलब अगर लीवर पे चोट लगेगा तो बहुत जल्दी ठीक हो जाए, अब ब्रेन पे चोट लग गया तो <laughs> ठीक ही नहीं होगा, ठीक होगा ही नहीं, उसमें कोशिका विभाजन होती ही नहीं है। कहेगा कि जन्म के बाद कौन सा ऐसी कोशिका है जिसमें विभाजन हुआ ही नहीं है? ब्रेन में। किसमें? ब्रेन में। उसमें कोशिका विभाजन नहीं होता है। इसलिए किसी को एक लाठी हुमच के मार दीजिएगा ना, तो तनी मनी मारिएगा तो ऊपर का चमड़ा रोक लेगा, और हुमच दीजिएगा तो खोपड़िया रोक लेगा, और तनी बढ़िया से हुमच देंगे तो खोपड़िया फूट के अंदर एक मेम्ब्रेन होता है जिसे मेनिंजॉइट कहते हैं, और वही डिस्टर्ब हो जाएगा तो मेनिंजाइटिस हो जाएगा। और जबरदस्त हुमच दिए और अंदर जो भेजा है, भेजा यानी जो न्यूरॉन है वहां तक पहुंच गया ना तो काम खत्म। ब्रेन हेमरेज, ब्रेन डेड, कुछ भी हो सकते हैं आप लोग। तेरे नाम मूवी देखे, मारता है उसको चोट कहां तक चल जाता है? अंदर तक, ले गायब हो गया। गजनी देखे, हाँ मारता है तो क्या हो जाता है? पूरा उसका ब्रेन ही गड़बड़ा जाता है। समझ में गया कि नहीं? गया तो बहुत खतरनाक। दोनों ससुरा पिटाया सब लड़की के चक्कर में। प्यार करने से पहले अंजाम देख लो, यकीन ना आए तो गजनी और तेरे नाम देख लो। क्या जरूरत है भैया पिटाने की? इतना मेहनत से भगवान ने ब्रेन दिया, आप लोग जीवन भर मेहनत कर करके इसमें डाउनलोड करते रहते हैं, कभी फिजिक्स, biology, केमिस्ट्री, कोनो लड़की के चक्कर में फरवा के चलेंगे, क्या हो गया फिर जब फरवा के चले, किसी को दिक्कत है। आगे बढ़ जाए तो ये विभाजन वगैरह समझ में आ गया। अब कोशिका के अंगों को समझ, लाइव वाले सब समझ रहा है। हाँ, ये, ये लाइव वाला भी बहुत होशियार है, ये उधर हंसता है सब, ये कैसे हंसता है सब पता है? इमोजी बना देता है। डिजिटल इंडिया में भी हंसी नहीं बर्दाश्त होती है, और गुस्सियाएगा तो लाल रंग का भौकाल बना देगा ये। कभी कभी बैच वैच लेट हो जाता है ना, गुस्सिया के ऐसे बोलता है, सब समझ जाते हैं गुस्सिया ही ले सब। लाइफ सेंटर वालों को कोई दिक्कत नहीं, सबको समझ में आ रहा होगा। अब आगे बढ़ जाते हैं कोशिका के अंगों के बारे में। ये तो समझ में आ गया होगा आपको, क्वेश्चन पूछेंगे बता देंगे। कोशिका का हम बायोलॉजिकल नेम क्या कहते हैं? साइटो। कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है? साइटोलॉजी। कोशिका की खोज किसने किया? Robert Hooke. लेकिन जीवित कोशिका एंटोनी वॉन लीवेनहॉक। कोशिका सिद्धांत स्लाइडेन एवं सान ने दिया था। सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग का अंडा, सबसे छोटी कोशिका माइकोप्लाज्मा। मानव में सबसे बड़ी ओवम, मानव में सबसे छोटी स्पर्म, मानव में सबसे लंबी न्यूरॉन। किसमें विभाजन नहीं होता है? न्यूरॉन में। किसमें विभाजन तेजी से होता है? लीवर में। ये, ये मेरा न्यूरॉन है, अरे ये तो चमड़ा है, चमड़ा है, अब इसको बकोटेंगे ना तो इसके अंदर तनिसा मांस निकलेगा, और बकोटेंगे तो खोपड़िया निकलेगा, और फोड़ेंगे तो मेनिंजोइट का एगो खोपड़ी निकलेगा। उसके अंदर बहुत सेफ्टी दिया है भगवान इसको, अब पिछवा सेफ्टी देना भूल गए, यहाँ पे सेफ्टी नहीं है, यहाँ एक होल है जिसे फेरामेन मैग्नम नामक होल कहते हैं। ये होल जरूरी भी है क्योंकि पूरे बॉडी का सिग्नल जो है ना इसी के रास्ते गया हुआ है, इसलिए यहां मारिएगा किसी को तो दिमाग में झनक जाता है। देखिए ना, मार के देखिए अपना, ऐसे मारी मारेंगे तो झनझना जाता है। वो ये एमसीबी बॉक्स है हम लोग का, अगर मार देंगे बढ़िया से एमसीबी गिर जाएगा। तो लोग बोलते हैं लकवा मार गया, लकवा नहीं मारा, एमसीबी गिर गया उसका। लकवा क्या होता है? एमसीबी। ये पूरा ब्रेन जो एमसीबी बॉक्स है। अब जैसे वहां पे भी एमसीबी लगा है तो हर चीज का अलग अलग एमसीबी होता है, पंखा का, लाइट का, कूलर का, फ्रिज का, एसी का बना देता है। उसी तरह हर चीज का एमसीबी कहाँ है? ब्रेन में। अब किस साइड लकवा मारा है उस चीज का एमसीबी गिर गया तो काम नहीं करेगा। देखिए लकवा मार देगा कोनो ऐसे चलेगा, वो एक और का एमसीबी चल गया है। <laughs> तो बीमारी बहुत बहुत सही चीज है ये सब, ब्रेन व्रेन इसको बचा के रखेगा। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? चलिए आगे देखते हैं। कोशिका बनता किस चीज से? कोशिका का स्ट्रक्चर कुछ इस तरह होता है, ठीक है। ये कोशिका के जितने अंग हैं, कोशिका के अंदर बहुत सारे अंग पाए जाते हैं, जैसे mitochondria, Golgi body, vacuoles, endoplasmic reticulum, ribosome, cytosome, lysosome, nucleus, 75 चीज पाए जाते हैं। तो सारा चीज एक झिल्ली में बंद रहता है। इस झिल्ली को हम लोग कहते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन। क्या कहेंगे? Plasma membrane. मेम्ब्रेन। आज के बाद जब भी biology पढ़ेंगे, मेम्ब्रेन का मतलब ही होता है झिल्ली, इसलिए इसे प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहिए या प्लाज्मा झिल्ली कहिए, प्लाज्मा झिल्ली कहिए। इसको हम लोग एक और चीज नाम दे सकते हैं, कोशिका झिल्ली। क्या कह सकते हैं? कोशिका झिल्ली, कोशिका झिल्ली, कोशिका झिल्ली। इसको हम सेल मेम्ब्रेन कह सकते हैं कि नहीं? तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहिए या सेल मेम्ब्रेन कहिए, बात बराबर है। एक के चीज को 20 गो नाम है, सेल मेम्ब्रेन, ये सब एक ही चीज है। ये झिल्ली को क्या कहते हैं? कोशिका झिल्ली, कोशिका झिल्ली। इसी को क्या कहेंगे? Cell membrane, cell membrane. इसमें दो ही चीज, एक ही चीज पूछता है मेन, ये बना किस चीज का रहता है? प्रोटीन का। किस चीज का बना है? प्रोटीन का। किस चीज का बना है? प्रोटीन का। देखिए दुनिया में जितनी चीज शरीर में निर्माण होती है वो उसमें 99% चीज किसका बना होता है? प्रोटीन का। प्रोटीन को हम बिल्डिंग बॉडी मटेरियल ही कहा जाता है, प्रोटीन को बिल्डिंग बॉडी मटेरियल कहा जाता है। कोशिका मेम्ब्रेन ये किसकी बनी होती है? प्रोटीन की। कोशिका के सभी अंग किसमें रहते हैं? कोशिका झिल्ली में। कोशिका के अंदर जितने पाए जाने वाले अंग हैं, चाहे वो माइटोकॉन्ड्रिया है, चाहे वो गोल्जी बॉडी है, या फिर वो वैक्यूल्स है, या फिर वो आपका सेंट्रोसोम है, या एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, न्यूक्लियस है, राइबोसोम है, ये जितना भी चीज पाए जाते हैं ये सबके सब किस चीज के अंदर पाए जाते हैं? झिल्ली में। कोशिका झिल्ली में। किसमें पाया जाता है? कोशिका झिल्ली। ये बहुत पतली होती है, इस मेम्ब्रेन कभी भी चौड़ी झिल्ली को नहीं बोल सकते हैं, पतली झिल्ली को क्या कहा जाता है? मेम्ब्रेन बोला जाता है। तो कोशिका झिल्ली यानी कोशिका मेम्ब्रेन जो होता है ये किस चीज का बना होगा? प्रोटीन का बना होता है। इसके अंदर कोशिका के सभी अंग होते हैं। अब आप जरा गौर किए होंगे, कभी आप बाजार उजार में खरीदने गए होंगे, कोई कोई ऐसा चीज खरीदते होंगे जो मतलब फटने का, जिसमें जैसे मान के चलिए आप पोलिथीन में आप दूध लेके आ रहे हैं या चाय लेके आ रहे हैं, देखें अक्सर कभी लोग चाय लेके चले आते हैं पॉलीथीन में, या फिर आप पानी पूरी खरीद रहे हैं तो पानी उसका दे देता है उसमें, तो वो ना जो लिक्विड वाली चीज है उसको डबल प्लास्टिक में लगा देता है, या फिर उसको जिसे ज्यादा सेफ्टी देना है वो क्या करता है, डबल प्लास्टिक में दे देता है। देखें कि नहीं, डबल प्लास्टिक लगा देता है। तो उसी तरह भगवान भी ना किसी चीज में किसी किसी में डबल प्लास्टिक लगाया और किसी किसी में सिंगल प्लास्टिक लगाया। जितने जानवर थे, जितने जानवर थे, भगवान ने उन जानवरों को दो चीज दिया, जिसको कि, किसी बुद्धि और मोटी चमड़ी की परत। जैसे कुत्ता देखिए, कुत्ता कोई आदमी की तरह बुद्धि, जैसे आदमी को तो बुद्धि है तो वो अपनी कोशिकाओं को कपड़ा द्वारा ढक लेगा, देखते हैं कि नहीं। आदमी गजब कपड़ा पहनता है, ठंडी के लिए अलग, गर्मी के लिए अलग, बरसात में चिमकी ओढ़ के जाता है, वो रेन कोट बोलता है उसको, सीबीएसई वाला सब रेन कोट बोलता है और चिमकी ओढ़ लेता है ऐसे। तो हम लोग अपनी कोशिकाओं की सुरक्षा कर लेते हैं, जानवर भी कर लेते हैं। भैंस की मोटी परत हो जाती है, ठंडी के दिन में उस पर बाल आ जाता है तो थोड़ा सा ठंडा रोक लेता है, गर्मी के दिन में देखिए ना उसका सेविंग किया जाता है भैंस का, नहीं तो पागल हो जाएगी वो। कुत्ता को देखिएगा, उसमें जान, उन कुत्तों में क्या चीज होता है, वो बाल पाया जाता है, ठंडी के दिन में पूरा बलवा इसे उठा लेते हैं सब, बाल बहुत ठंडा रोक लेता है। कभी आपको सुने खोपड़िया में ठंडा लग रहा है? नहीं ठंडा लगता है, टकला हुई है ना, लगता है खोपड़िया ले गया कोनो। <laughs> तो ये बहुत सेफ्टी करता है, लेकिन इसमें बेचारे फंस जाते हैं। सर मुझे एमए करना है, कौन से सब्जेक्ट से करें, हिस्ट्री या इंग्लिश? यार तू ब्याह करने से हमसे पहले पूछेगा कि सर कोना से ब्याह करें? नहीं ना, वहां तू अपना पसंद देखेगा, ई पसंद है, आई ना पसंद है, तो फिर पढ़ाई के टाइम पे हमसे क्या पूछता है? पढ़ाई दिल से करने की चीज है। ये ये पढ़ाई जो है ना एक तरह का प्रेम है, ये दूसरे के हिसाब से हो ही नहीं सकता है। आपको अगर जो पसंद है कीजिए, हमसे पूछता है एमए में कौन चीज करें, होम साइंस ले लें, समोसा चानू वहां बैठ के पकौड़ा तलो। चलिए यहां देखिए, जो पेड़ पौधे हैं वो बेचारे मारे जाते हैं। पेड़ पौधों में बंदर कूद जाएगा उसके ऊपर, कोनो चिड़िया उसी में खोद के घोंसला बना लेगी, आदमी जाएगा तो फोन पे बतियाते रहेगा, पेड़वा को लात से मारते रहेगा, हाँ कहाँ हो, हाँ ससुरा, अरे यार पेड़वा क्या किया है उसको। <laughs> देखते हैं कोनो जाएगा तो वही पे टेक लेके ऐसे खड़ा हो जाएगा, अरे भाई उसको चोट लग रहा होगा, समझाएगा, नेता छिनकेगा, कोई नहीं देख रहा, पेड़ में पोंछ देगा।
तो पेड़ पौधों को एक्स्ट्रा सेफ्टी की जरूरत, पेड़ पौधों को किसकी जरूरत? Extra safety. तो पेड़ पौधों के बाहर जो एक्स्ट्रा लेयर लगा दिया गया, इसके कोशिका की दीवार कहा गया। कोशिका की दीवार, कोशिका को इंग्लिश में सेल कहेंगे, दीवार को वाल कहेंगे। क्या कहेंगे? Cell wall. तो दूसरा चीज क्या हो गया? Cell wall, cell wall. इसको हम लोग कहते हैं कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति। भित्ति मतलब क्या होता है? दीवार। कोशिका भित्ति मतलब दीवार। ये जो बना होता है ये सेल्यूलोज का बना होता है। किसका? सेल्यूलोज। किसका बना होगा? सेल्यूलोज का। सेल्यूलोज लकड़ी, लकड़ी जो होती है ना सेल्यूलोज की बनी होती है। तो जितनी लकड़ी देख रहे हैं सब किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज की। तो कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज। जबकि कोशिका झिल्ली प्रोटीन की। हम लोग में क्या कोशिका भित्ति है? क्या पेड़ पौधों में कोशिका भित्ति है? क्या हम लोग में कोशिका झिल्ली है? नहीं। कौन बोल रहा है? ऐसे कोशिका फट जाएगा, उठा के घूमिएगा, मेरा माइटोकॉन्ड्रिया गिर गया, बकलोल कहीं का, माइटोकॉन्ड्रिया गिर। अरे यार कोशिका झिल्ली तो रहबे करेगा। तो ये वाला कौन सा भैया? कोशिका झिल्ली सब में होता है, कोशिका झिल्ली सब में होता है, लेकिन कोशिका भित्ति पेड़ पौधों में होता है। बेसिकली उसकी लकड़ी होती है। इससे क्वेश्चन कई ठो पूछेगा। कपड़ा भी तो पेड़ पौधे से ही बनता है ना, रुई जो होती है उसी से निकाला जाता है धागा, उससे कपड़ा बन जाता है। तो कपड़े किस चीज के बने होते हैं? सेल्यूलोज के। कागज किसका बना होता है? सेल्यूलोज का। किसका? सेल्यूलोज। आ यही कागज की तो एक बढ़िया वेराइटी है नोट, गांधी जी वाला, वो भी किसका बना होता है? सेल्यूलोज का। किसका? सेल्यूलोज का। ये सब दरी, कालीन वो सब किस चीज की बनाई गई है? सेल्यूलोज की। आगे बढ़ जाए, सेल्यूलोज। इस सेल्यूलोज को हम लोग नहीं पचा सकते, हम लोग के पेट में वो पचता नहीं है। इसलिए बचपन में भले आदमी कागज खा जाता था, किताब का कोनवा नोच नोच के खा जाता था, लेकिन वो पचता नहीं है। हम लोग को ग्लूकोज पचता है। तो ये तो समझ में आ गया। अब इसके अंदर पढ़ना चालू करते हैं, इसके अंदर क्या क्या चीजें होती हैं। तो स्टार्ट करते हैं किससे? माइटोकॉन्ड्रिया से। सूत्रकणिका, हिंदी में माइटोकॉन्ड्रिया को क्या कहते हैं? सूत्रकणिका, माइटोकॉन्ड्रिया क्या कहेंगे भैया? माइटो, माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया सूत्रकणिका। ये क्या होता है भैया माइटोकॉन्ड्रिया? कोशिका के अंदर एक छोटा सा अंग होता है माइटोकॉन्ड्रिया। ये माइटोकॉन्ड्रिया शरीर के हर जगह की कोशिकाओं में पाया जाता है। हमारे पूरे शरीर में हर जगह कोशिका है, किसी को इसमें शक है कि कोशिका नहीं है? हर जगह कोशिका। उस कोशिका को ऑक्सीजन की जरूरत है, तो भैया ऑक्सीजन लेके कौन जाएगा? अब जैसे मेरे उंगली में भी कोशिका है, नाखून में भी है, पूरे शरीर में, माथा, पूरे बॉडी में कोशिका है। इतनी कोशिका ससुरा कोई गिनिए नहीं पाया। तो हमारे शरीर में हर जगह कोशिका है, और उस कोशिका के अंदर क्या चीज है? माइटोकॉन्ड्रिया है। क्या है? माइटोकॉन्ड्रिया। घुटना में, पैर में, पेट में, हर जगह है। और इसको हर हाल में चाहिए ऑक्सीजन। तो भैया ऑक्सीजन ले कौन जाएगा?
फेफड़ा जो होता है, इस ससुरा ऑक्सीजन का इसको कोई जरूरत नहीं है। फेफड़ा केवल एक टंकी है, टंकी। जिस तरह हमरे छत के ऊपर पानी का टंकी रहता है, वो टंकिया में से कोई पीता है नहीं ना, उसमें सप्लाई दिया गया रहता है कि नहीं, जहां जहां जरूरत है टंकी से गिरा लीजिए। तो वैसे ही हमारा फेफड़ा ससुरा टंकी है, हम ऐसे सूंघ लिए, ऐसे चल गया टंकी में। अब वो टंकी से वायरिंग गया है हर जगह, उसी वायरिंग का नाम होता है नस। और जैसे टंकी से निकलेंगे पानी तो उसमें दौड़ेगा खून, और वही ऑक्सीजन को लेकर चल जाएगा, सबको बांट देगा, ले माइटोकॉन्ड्रिया ले ले ऑक्सीजन ले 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 चल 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 यहाँ पे। तो हम लोग को लगता है फेफड़ा सांस लेता है, अरे चचरा फेफड़ा सांस लेता है। फेफड़ा केवल हवा को स्टोरेज की क्षमता देता है, नथिंग मोर देन दैट, उसको और कोई काम नहीं है। डायरेक्ट पहुंचा देंगे ऑक्सीजन तो दिक्कत हो जाता है, वो छांट लेता है। हम सूंघते हैं ना, देखिए हम सूंघते हैं तो नाइट्रोजन, CO2, ऑक्सीजन सब जाता है। इसमें से फेफड़वा बहुत होशियार, वो छांट लेता है, कार्बन डाइऑक्साइड तोर काम नहीं, तू इधर रहो, मेन ऑक्सीजन को भेजना है, ये सब मेन है। तो फेफड़ा क्या करता है, केवल स्टोरेज प्रदान देता है। क्या करेगा, स्टोरेज। बाकी वो ऑक्सीजन कहां गया है, ब्लड के थ्रू माइटोकॉन्ड्रिया में, ब्लड के थ्रू माइटोकॉन्ड्रिया में, समझ में गया नहीं, ब्लड के थ्रू माइटोकॉन्ड्रिया में। और ब्लड में भी सबसे मेन चीज होता है हीमोग्लोबिन। ब्लड में भी सबसे मेन चीज क्या होता है, हीमोग्लोबिन। यानी कहने के लिए ब्लड उस ऑक्सीजन को लेके जा रहा है, लेकिन एक्चुअली में कौन लेके जा रहा होता है, हीमोग्लोबिन। और ऑक्सीजन का पहुंचना हर हाल में जरूरी है। अगर जहां ऑक्सीजन नहीं पहुंचेगा ना तो वहां दिक्कत होने लगेगा, ससुरा कभी झिनझिनी होगा, कभी कुछ होगा, ब्रेन में नहीं होगा तो चक्कर आने लगेगा, ब्रेन में ऑक्सीजन नहीं पहुंचेगा तो क्या होगा, चक्कर आने लगेगा। तो हम सांस लिए इसे, फेफड़ा में गया, फेफड़ा से ब्रेन तक कौन ले जाएगा, ब्लड। और ब्लड के अंदर हीमोग्लोबिन। और समस्या यही चालू हो जाती है कि महिलाओं में हीमोग्लोबिन पुरुषों की तुलना में कम होता है, पुरुषों की तुलना में कम होता है, इसलिए वो सांस तो लेती हैं और ब्लड ले भी जाता है, हीमोग्लोबिन कम है तो उनको ब्रेन तक कम ले जाता है। इसलिए डेली देखिएगा क्लास में एक दो को बेहोश होगी। कल कोई हुई थी कि नहीं लाइब्रेरी में? लाइब्रेरी में कोनो बेहोश देखिएगा क्लास करने आएगी धप ले <laughs> क्या लिए कि भाई उसके माइटोकॉन्ड्रिया में ऑक्सीजन की जरूरत है, लेकिन मेन दिक्कत क्या है, ले आने और ले जाने वाला भी नहीं है, इसलिए उनको चक्कर वक्कर बहुत जल्दी आता है। कुछ होगा ना, देखिएगा भूकंप आया था तो आधा औरत तो घरे में बेहोश हो गई थी सब, या माँ भूकंप आ गई। तो बताइए माइटोकॉन्ड्रिया में जो होता है, देखिए ध्यान से, माइटोकॉन्ड्रिया जो है इसको क्या चीज चाहिए, ऑक्सीजन। यानी कोशिकीय श्वसन का काम कौन करता है? आप बताइए, फेफड़ा का श्वसन ज्यादा जरूरी है कि माइटोकॉन्ड्रिया का? माइटोकॉन्ड्रिया का। फेफड़ा केवल एक रास्ता दे रहा है आपको, तो कोशिकीय श्वसन कौन करता है? माइटो। इस ससुरा सांस काहे लेता है? क्योंकि इसके पास एक साइकिल चलती है। साइकिल मतलब ये चलाने वाला नहीं, एक रिएक्शन होता है। उस रिएक्शन की खोज क्रेब्स नामक वैज्ञानिक ने किया था, जिस कारण उसका नाम हो गया क्रेब्स साइकिल। कौन चलता है? Krebs cycle.
तो क्रेब साइकिल चलाने के लिए हर हाल में इन्हें ऑक्सीजन की जरूरत है, और इस क्रेब साइकिल जो चलता है तो ये लोग 38 एटीपी का निर्माण कर देते हैं। एटीपी का फुल फॉर्म होता है एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। और ये 38 तो एटीपी मिलके ये क्या बना देता है? एक ग्लूकोज। क्या बना देता है? एक ग्लूकोज बना देता है। इसलिए इसी ग्लूकोज से हमें एनर्जी मिलती है। इसी ग्लूकोज से हमें क्या मिलती है? एनर्जी। ये ग्लूकोज आया कहां से? एटीपी से। एटीपी का निर्माण किस साइकिल से होता है? Krebs cycle. क्या अगर ब्रेन ऑक्सीजन नहीं जाएगा तो क्रेब साइकिल चलेगा? एटीपी बनेगा, ग्लूकोज बनेगा, ऊर्जा मिलेगी? नहीं मिलेगी। इसलिए हर हाल में आपको जरूरत किस चीज की है? ऑक्सीजन की। इसलिए जैसे सांस थमेगा ना, सांस जैसे रुक गया, फेफड़ा में सांस खत्म, सांस रुक गया समझिए ऑक्सीजन जाना बंद, क्रेब साइकिल बंद, एटीपी नहीं बनेगा, ग्लूकोज नहीं होगा। इसलिए कोई आदमी मर जाता है, सांस बंद हो जाता है ना उसका, तो उसको कहिएगा चचा उठिए, नहीं उठेगा। क्यों? ग्लूकोज नहीं बन रहा है उसके अंदर, ग्लूकोज उसके अंदर नहीं बन रहा है। उठ गया तो और दिक्कत है, किसी को दिक्कत नहीं है। तो कोशिका का पावर हाउस किसे कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया को। ऊर्जा गिरी माइटोकॉन्ड्रिया, वही पावर हाउस, सारा पावर वहीं से मिल रहा है माइटोकॉन्ड्रिया को। कौन सा साइकिल चलता है? Krebs cycle. क्या होता है? क्रेब। देखिए किसी भी चीज में दो दीवारें होती हैं, एक बाहर की दीवार, एक अंदर की दीवार। तो अंदर की दीवार को आदमी थोड़ा सा साफ सुथरा रखता है, तो उसी तरह माइटोकॉन्ड्रिया की अंदर की दीवारों को हम लोग क्रिस्टी कहते हैं। क्या कहेंगे? क्रिस्टी। सृष्टि नहीं, सृष्टि तो पूरा विश्व हो जाएगा, ब्रह्मांड। सृष्टि, सॉरी क्रिस्टी, क्रिस्टी, सृष्टि तो पूरा दुनिया हो जाएगा, तो वो क्रिस्टी कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? क्रिस्टी। क्रिस्टी। माइटोकॉन्ड्रिया की आंतरिक दीवारों को क्या कहते हैं? क्रिस्टी। माइटोकॉन्ड्रिया की आंतरिक दीवारों को क्रिस्टी। क्रेब साइकिल कहाँ चलता है? माइटोकॉन्ड्रिया। क्रेब साइकिल के फलस्वरूप क्या बनते हैं? एटीपी। एटीपी मिलकर क्या बनाएंगे? ग्लूकोज। एटीपी मिलकर ग्लूकोज। अब देखो भैया, ये जो ऊर्जा है ना, ये पूरी शरीर में हर जगह माइटोकॉन्ड्रिया और हर जगह ऊर्जा बन रही है, लेकिन इस ऊर्जा का ट्रांसफर होना जरूरी है। ऊर्जा का ट्रांसफर होना जरूरी है, क्योंकि शरीर के हर अंग को एक जैसे ऊर्जा की जरूरत नहीं होती है। बांका वाले भाई साहब आप तो कैमरे में एकदम घुस गए हैं। चलिए देखिए ध्यान से, तो हम लोग के शरीर में ऊर्जा का ट्रांसफर होना जरूरी है। जैसे हम जो पढ़ा रहे हैं तो हमको ज्यादा ऊर्जा की जरूरत ब्रेन और किसको है? जीभ को है। ज्यादा जरूरत किसको है? ब्रेन और जीभ को। बाकी पैर के माइटोकॉन्ड्रिया में जो ऊर्जा है, क्या उसकी जरूरत ज्यादा हमको है? नहीं है। लेकिन अगर कोई अभी दौड़ रहा होगा, धावक होगा, तैयारी वगैरह कर रहा होगा वैकेंसी वगैरह की, तो उसको ज्यादा जरूरत किसकी है? पैर में। पैर में कोई हथौड़ी से पीट रहा है उसको हाथ के, कोई महिला अभी रोटी बेल रही होगी, ले समझ आ गया कि नहीं आ गया? उसको उसको भी किसकी ज़रूरत है? हाथ में जाते। तो ट्रांसफिकेशन चाहिए, यहाँ से वहाँ, यहाँ से वहाँ ले जाना है जी, जहाँ ज़रूरत है वहाँ क्या कर दो, ट्रांसफ़र कर दो। अब हमको सुबह से शाम तक जीभ का ज़रूरत है, पता चला अगर पैर की ऊर्जा हमको जीभ तक नहीं आई या फिर हमको बाकी बाकी जगह के माइटोकॉन्ड्रिया ने उस ऊर्जा को ट्रांसफ़र नहीं किया तो हमारा दो घंटा बाद जीभ जो डाउन हो जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया का स्पीड कम हो गया। <laughs> समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? जो ट्रांसफ़र ज़रूरी है ना, ले आओ इधर उधर से। नहीं तो जो जहाँ का है, अगर मान के चलिए हम लोग की तरह तुम्हारा माइटोकॉन्ड्रिया हम अपने ऊर्जा नहीं देंगे, तुम अपना नहीं देंगे, तो ये ऐसे हो जाएगा तो दिक्कत हो जाएगा। तो ये ट्रांसफिकेशन का काम कौन करता है? गोल्जी बॉडी। कौन करता है? गोल्जी बॉडी। ऊर्जा का ट्रांसफिकेशन वगैरह का काम कौन करता है? गोल्जी बॉडी। इसकी खोज कैमिलो गोल्जी ने किया था। किसने किया? कैमिलो गोल्जी। आप लोग भी खोज कीजिएगा, अपने नाम पर रख दीजिएगा, सच में आ गया कि नहीं है? लेकिन हम लोग तो खोज नहीं किए, भारत वाला क्या खोज किया? गोल लिट्टी, चपटा लिट्टी, आग वाला लिट्टी, तेल वाला लिट्टी, चोखा, रसगुल्ला, चमचम, राजभोग, बर्फ़ी, ये सब कौन <laughs> सब मतलब नहीं रहता हम लोग को। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। इसके बाद आता है वैक्यूल्स। क्या आता है? वैक्यूल्स। देखिए हमारे शरीर में पैंसठ प्रतिशत जल है। कितना है? पैंसठ परसेंट जल। बट ये डायरेक्ट पानी के फॉर्म में नहीं है। जैसे हम लोग दिन भर में लगभग लगभग छह लीटर से आठ लीटर पानी पीना चाहिए, लेकिन हम डायरेक्ट पानी नहीं पीते, उसे कई फॉर्म में पीते हैं। जैसे चावल खाते हैं उसमें भी पानी रहता है, दाल पीते हैं उसमें भी रहता है, दूध जो हम लोग पीते हैं उसमें भी पानी रहता है। हंड्रेड परसेंट वो दूध थोड़ी है भाई, गाय जो दूध पी, पानी पी है उस पानी का फॉर्म वो दूध के रूप में है। तो हम लोग के शरीर में पैंसठ परसेंट जल है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि पैंसठ परसेंट जल का मतलब कोई सौ किलो का आदमी है उसको ऐसे कहीं छेद कर दीजिएगा तो पैंसठ लीटर पानी गिरेगा, ले गिर गया यहाँ पे। <laughs> अरे यार वो आदमी है, पानी टंकी थोड़े है। उसका पानी अलग अलग फॉर्म में है। ब्लड में भी पानी होता है, माइट्रो हर जगह पानी होता है। लगभग कितना परसेंट पानी है? पैंसठ। अब ये पानी स्टोर कहाँ है? कहाँ स्टोर होगा पानी? कहीं ना कहीं स्टोर होगा कि नहीं होगा? हाँ, किसमें? वैक्यूल्स में पानी रहता है। देखिए वैक्यूल्स जो होता है ना, ये मेनली पानी को स्टोर करके रखता है। छोटे छोटे कोशिका हमारे शरीर में असंख्य कोशिकाएँ हैं, लाखों करोड़ों में है, और उन करोड़ों कोशिकाओं के पास क्या है? वैक्यूल्स। इसे हिंदी में कहते हैं रसधानी। क्या कहते हैं? रसधानी। क्या कहते हैं? क्या कहेंगे भैया उसको? रसधानी। तो पानी कहाँ जाके स्टोर रहता है? उसी में। अब छोटा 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 करके हर जगह पे क्या है आपका पानी स्टोर है। नहीं तो इन्हें कि एक के जगह थैली में स्टोर है, पता चले एक जगह पांच लीटर पानी स्टोर है तो करवट लेटेंगे तो पनिया इन्ने चलाएगा, ढक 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 बोलने लगेगा। नहीं देखे डिस्टर्ब हो जाएगा ना पानी। थाली में कभी पानी लेके देखिए ना तो डिसबैलेंस हो जाता है वहां पर। तो पानी एक जगह नहीं है, कहां पर है वो? वैक्यूल्स में। किसमें है? वैक्यूल्स। और वैक्यूल्स तो हर जगह है सब, शरीर के हर जगह क्या है सब? वैक्यूल्स है सब। शरीर में कितना परसेंट पानी है? पैंसठ। अगर आपके शरीर में एक परसेंट, कितना परसेंट? एक परसेंट पानी की कमी हो गई तो आपको प्यास लगने लगता है। क्या लगने लगता है? प्यास। दो परसेंट हो गया तो और तगड़ा प्यास, तीन परसेंट हो गया तो और, पांच परसेंट हो जाता है तो देहात में बोलते हैं एकदम तरास गई है एकदम। अब दस परसेंट पानी की कमी हो गई तो चल जाएंगे, मर जाएंगे। शरीर में अगर दस परसेंट पानी की कमी हो गई, डिहाइड्रेशन से आप क्या हो जाएंगे? मर जाएंगे यहाँ पर। इसलिए पानी का रहना शरीर में बहुत जरूरी है। लूज मोशन जब होता है इंसान को, दिन भर में चार बार पांच बार अगर लूज मोशन हो गया तो बॉडी से वाटर की मात्रा रिलीज होने लगती है। इसलिए डॉक्टर कहता है कि सोचो पानी कम हो गया, ग्लूकोज और नमक चीनी पानी घोल के पीना पड़ता है। ओ आर एस हो गया, दुनिया भर का चीज आता है। अरे ओ आर एस वगैरह ये सब चीज सर वो है, आप खुद से भी क्या कर सकते हैं, चीनी पानी नमक हल्का सा मिला सकते हैं। अस्सी परसेंट चीनी दस परसेंट नमक पानी में क्या कर लीजिए, घोल लीजिए और पी लीजिए, आपको क्या मिल जाएगा? ग्लूकोज मिल जाएगा। तो बताइए वैक्यूल्स का मेन काम क्या है? वैक्यूल्स को हिंदी में क्या कहते हैं? गोल्जी बॉडी का मेन काम क्या है? ऊर्जा परिवहन। किसने खोज किया? Camillo Golgi. ATP का निर्माण कौन करता है? माइटोकॉन्ड्रिया। किस साइकिल द्वारा? Krebs cycle. आंतरिक श्वसन का काम कौन करता है? आंतरिक श्वसन का काम माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया की आंतरिक दीवारें क्रिस्टी कहलाती हैं। क्या कहलाएंगी? क्रिस्टी। आपसे क्वेश्चन पूछते हैं, वैक्यूल्स जो होते हैं वो पेड़ पौधों में पाए जाएंगे या मानव में पाए जाएंगे? हाँ भैया दोनों में। हाँ दोनों में। किसमें पाया जाएगा? दोनों में पाया जाएगा। किसमें? दोनों। बड़ा किसमें होगा? पेड़ पौधों में बड़ा होगा, क्योंकि उनका मुख्य चीज क्या है? पानी है। तो वैक्यूल्स की मात्रा किसमें ज्यादा होती है? पेड़ पौधों में, उसमें बड़ी होती है पेड़ पौधों में। अब ये हो गया सेंट्रोसोम। क्या हो गया? सेंट्रोसोम। सेंट्रोसोम का काम होता है दोनों में, वेरी गुड सब लोग दोनों में। सेंट्रोसोम जो होता है इसका काम होता है कोशिका का विभाजन करना, सेल डिवीजन। क्या करना है? Cell division. देखो बाबू ध्यान से समझो, आप जब पढ़ा, जब आप पढ़ते हैं कोई भी सब्जेक्ट पढ़ते हैं, ऐसा नहीं है कि आप जीएस पे ध्यान देंगे तो आपका रिजल्ट हो जाएगा। आपके लिए हर सब्जेक्ट इक्वल मायने रखते हैं। एक भी सब्जेक्ट लड़खड़ाएगा आपका रिजल्ट नहीं होगा, खास करके ससुरा नॉर्मलाइजेशन के जमाना में। तो इसलिए सबको बराबर रखना है। और सारे सब्जेक्ट में एक ही समस्या होती है, जब पढ़ते हैं तो बहुत मजा आता है, दो महीना बाद गायब हो जाता है। तो उस सब के लिए आप, इसीलिए हम आपको उसी हिसाब से पढ़ा रहे हैं कि दो महीना बाद गायब नहीं होगा, खाली फोटो देखा देखा के। अरे फोटो याद रहेगा ना तो आपको रिवीजन में आसानी होगा। इसको देख लेंगे तो तन तन याद आएगा। क्रिस्टी, क्रेब्स चक्र, आंतरिक श्वसन, ग्लूकोज, एटीपी, परिवहन, पानी, अब आ जाए सेंट्रोसोम। उतना पढ़ने का फुर्सत है किसी को? ये भाग दौड़ की दुनिया में किसी को फुर्सत नहीं है, इसलिए फोटो देख देख के पढ़िए। ये फोटो का नाम क्या है? ये सेंट्रोसोम। क्या नाम है? सेंट्रो। ये कोशिका का विभाजन करता है। क्या करता है? विभाजन करता है।
सर एडमिशन क्लोज है, इसलिए मैं हम टेलीग्राम पे जाके ले लिए। ले लो भैया, बंद हो जाएगा फिर चिल्लाते रहना तुम। चलिए ध्यान से देखिए अब इधर। देखिए ये जो होता है सेंट्रोसोम, इस सेंट्रोसोम का जो काम होता है, ये कोशिका का क्या करता है भैया? विभाजन करता है। कोशिका का क्या करता है? विभाजन। कोशिका का विभाजन कौन करेगा? सेंट्रोसोम। अब विभाजन कहते सेंस आपके दिमाग में ये आता है ना कि कोशिका को तोड़ देगा। तो देखिए biology में विभाजन का मतलब तोड़ना नहीं होता है, बल्कि एक से उसी जैसे तोड़कर दो चीजों को बनाना ताकि वो आगे जाके उसी के बराबर हो सके। जैसे रिप्रोडक्शन जो है ना, रिप्रोडक्शन वो भी एक तरह का डिवीजन है, सेल डिवीजन, जिसे हम लोग मियोसिस अर्धसूत्री विभाजन कहते हैं। जब बच्चा जन्म लेता है ना तो अपने माँ के शरीर से लेता है तो इतनी चुकी रहता है, लेकिन 15-20 साल बाद वो लगभग लगभग धीरे धीरे क्या हो जाता है, बराबर। और आज आप देखेंगे आपका जो शरीर है आपके मतलब माता पिता से बराबर हो गया होगा। हमारी मम्मी तो हमसे साइज में छोटी ही है, है कि नहीं? तो सेल डिवीजन यही होता है। biology में सेल डिवीजन जो होता है वो क्या आता है कि एक से तोड़कर दूसरे चीजों का निर्माण करना और आगे जाकर वही चीज धीरे धीरे क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। अब आप कैसे सोचते होंगे कि जैसे कलम है, सेल डिवीजन का मतलब धड़ाक से टूटा, अब ये दुगो बड़ा बड़ा कलम बन जाएगा। ऐसा थोड़ी होता है, कॉपी पेस्ट कर रहा है हमारा, यहां से यहां हो गया, नहीं हो गया, थोड़ा सा टाइम लेता है। उसी को हम लोग क्या कहते हैं, सेल डिवीजन कहते हैं। सेल डिवीजन का काम कौन करता है? सेंट्रोसोम। सबसे तेजी से सेल डिवीजन कहां होगा? सबसे तेजी से, सबसे तेजी से होगा ही नहीं। हाँ, ब्रेन, ब्रेन में नहीं होता। कोशिका विभाजन होना जरूरी है या नहीं है? जिसका सेल डिवीजन तेजी से होता है उसके घाव बड़ी तेजी से भरते हैं। शुगर नाम की बीमारी में, शुगर नाम की बीमारी में सेल डिवीजन बहुत ज्यादा इफेक्टेड नहीं होता है, थोड़ा कम होता है, लेकिन वहां घाव बनने की संभावना हो जाती है। इसलिए डॉक्टर ऑपरेशन से पहले आपका क्या चेक कराता है? शुगर। क्या चेक कराएगा? शुगर से। किसी किसी व्यक्ति में ये सेंट्रोसोम बहुत कमजोर होता है। क्या होता है? कमजोर होता है, जिस वजह से उसका कहीं कट पिट जाएगा, घाव वगैरह हो जाएगा, ससुरा जल्दी सही नहीं होगा। जो छोटे बच्चे होते हैं उनमें ये सेंट्रोसोम सबसे तेजी से एक्टिव होता है। ससुरा हर हफ्ते कहीं छील काट के आएगा, कहीं गिर गया, कहीं चौकी पे से गिर गया। देखिए जितना होशियार लड़के रहते हैं सब, बचपन में ही उनकी पहचान हो जाती है। होशियार रहेगा ना तो चौकी पे से गिर जाएगा, कभी इधर गिरेगा, कभी उधर गिरेगा, बदमाशी करेगा। और जितना भोद्दा रहेगा ना, चुपचाप बोतल में दूध पिएगा, वो बचपने से उसको समझ में आता है मौका निकलेगा इसे। और जितना देखिएगा बदमाशी ना, तकिया के नीचे गिरा के उस पर उतर जाता है सर। <laughs> तो सेंट्रोसोम छोटे बच्चों में क्या होता है, बहुत ज्यादा होता है, इसलिए उनके टूट फूट जो भी चीजें होती हैं तो बहुत जल्दी सही हो जाती है। छोटा बच्चा का अगर हाथ टूटता है ना तो दस दिन में सही हो जाता है। उसका देखिएगा उसको खिलाते में कभी उसका हाथ में रुक जाएगा, कभी होगा। जैसे जैसे उम्र बढ़ता है ये सेंट्रोसोम उतना एक्टिव नहीं करता है, बुढ़ापा में हड्डी टूटती है तो जल्दी जुटती नहीं है। सबसे तेजी से कोशिका विभाजन कहाँ होता है?
लेकिन समस्या समझिए, कोशिका विभाजन एक बहुत ही खतरनाक बीमारी को जन्म देती है। उस बीमारी का नाम है कैंसर। इतना खतरनाक बीमारी कि अब तक इसका कोई ठोस इलाज नहीं मिला। ये अलग बात है कि शुरुआती स्टेज में कैंसर पता चल जाता है तो अब उतना साइंटिस्ट आगे बढ़ चुके हैं कि ठीक हो जाता है। ये कोशिका विभाजन क्या आता है? जरूरत से ज्यादा अगर कोशिका विभाजन हो जाए, जितनी अंगों की जरूरत है, जैसे मान के चलिए मेरे लीवर में यहां ऐसे चोट लगा कहीं, सौ कोशिका टूट गई, तो भैया सौ की जगह डेढ़ सौ बन जाओ चलेगा, सौ बन जाओ और भी चलेगा, अस्सी रहे तो भी चलेगा, सौ की जगह दो सौ बन जाए तो भी चलेगा, सौ की जगह ससुरा डेढ़ लाख बन जाएगा तो रहेगा कहां? जहां सौ कोशिकाओं की जगह वहां अगर डेढ़ लाख कोशिका बन जाए तो अगल बगल को टकराने लगेगा। अब वो अब मान के चलिए बन गया, अब बनते जा रहा है, बनते जा रहा है, बनते जा रहा है, नहीं रुक रहा है, तो अब क्या करिएगा? तो इसको कहते हैं कीमियोथेरेपी इलाज होता है। डॉक्टर क्या करता है ना, सेकाई से गामा रेज की मदद से वो जो एक्स्ट्रा कोशिकाएं बनी है उनको मार देता है। उनको क्या करता है, मारता है। तो मारने की वजह से आपका पूरा शरीर डिफेक्टेड हो जाता है। पूरा शरीर जब डिफेक्टेड हो जाता है तो इसमें सबसे पहले आपका बाल झड़ना चालू होता है। देखिएगा कीमियोथेरेपी अगर होगा ना किसी का कैंसर के इलाज में, टकला हो जाता है, बाल वगैरह क्या हो जाता है, झड़ जाता है। तो ये बहुत खराब इफेक्ट होता है शरीर। अब जैसे मान के चलिए घर की बिल्डिंग है, एगो पिलर को तोड़ना है, तो ऐसा थोड़ी कि खाली ये पिलरवा टूट जाएगा बाकी पे कोई असर नहीं पड़ेगा, झंझना जाएगा सब तोड़ेंगे तो। तो वही होता है यहाँ पे कोशिका विभाजन में। जब कभी भी सेल डिवीजन होता है तो सेल डिवीजन जरूरत से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अगर जरूरत से ज्यादा हो गया तो क्या हो जाएगा, कैंसर हो जाएगा। कैंसर की संभावना सबसे ज्यादा कहां देखने को मिलेगी? लेकिन लीवर में क्या होता है, टूट फूट जब इसे होता है ना तो अपने से सही कर लेता है। इसमें यही एक खासियत हो जाती है। कैंसर की सबसे कम संभावना कहां देखने को मिलेगी? किसमें? ब्रेन। किसी को सुने ब्रेन कैंसर? ब्रेन ट्यूमर होता है, ब्रेन कैंसर नहीं होता, ब्रेन ट्यूमर होता है। देखिए ब्रेन जो बना होता है वो किसका बना होता है? न्यूरॉन का बना होता है। ब्रेन किस चीज का बना होता है? न्यूरॉन का। लेकिन ये जो ब्रेन है इसमें दो टाइप के सेल पाए जाते हैं। एक होता है जिसका नाम है न्यूरॉन, न्यूरॉन, एक होता है गिलियल सेल, गिलियल सेल। तो हमारा ब्रेन 90 परसेंट किसका बना होता है? न्यूरॉन का, और 10 परसेंट किसका होता है? गिलियल सेल का। 10 परसेंट गिलियल सेल का। इस न्यूरॉन सेल में सेंट्रोसोम नहीं पाया जाता है, सेंट्रोसोम नहीं पाया जाता है, इसलिए हमारा ब्रेन कोशिका विभाजन नहीं करता है और कैंसर से मुक्त रहता है, कैंसर से मुक्त रहता है। लेकिन उसी ब्रेन में 10 परसेंट क्या पाया गया है? गिलियल। इसमें ससुरा में सेंट्रोसोम होता है और इसमें अगर जरूरत से तेज विभाजन होने लगता है तो शुरुआती स्टेज को कहते हैं ट्यूमर, और ट्यूमर ही, ट्यूमर में ही जान ले लेता है किसी का। ब्रेन ट्यूमर हो गया ना तो क्या करेगा, जान लेके चला जाएगा, मर जाता है आदमी यहाँ पे। जैसे आप समझिए ध्यान से, रोटी जो होती है, रोटी जो खाने वाला रोटी है या चावल, चावल जल्दी खराब नहीं होता है। आप सुबह का चावल दो दिन बाद भी खाइएगा ना तो महके होकर, बंगाल में लोग खा लेते हैं लोग उसको सूखा वगैरह के, बहुत जल्दी खराब नहीं होता है। लेकिन उसी चावल में एक थरिया चावल है, खराब नहीं होता है, लेकिन उसमें एक कलछुल दाल डाल दीजिए, और दो दिन बाद देखिए बजबजा जाएगा। बजबजाने का मतलब सोचते हैं कुछ जल ज्यादा ही खराब हो जाता है। खराब हो जाता है कि नहीं हो जाता है उसमें? और नहीं तो कुछ क्या कर दीजिए, बैगन उगन डाल दीजिए और खतरनाक हो जाएगा फिर वो। तो उसी तरह से 90% ये न्यूरॉन सेल होता है, इसमें सेंट्रोसोम नहीं पाया जाता। 10% ग्लियल सेल में क्या पाया जाता है? सेंट्रोसोम, जिस वजह से वो क्या चालू हो जाता है? कोशिका का विभाजन चालू हो जाता है। तो ब्रेन में क्या हो जाता है? ट्यूमर हो जाता है। आगे बढ़ जाए, किसी को दिक्कत? ऊर्जा का निर्माण कौन किया? परिवहन, पानी किसने किया? वैक्यूल्स ने किया। और इस कोशिका का विभाजन, कोशिका विभाजन सेंट्रोल, कोशिका विभाजन सेंट्रो। अब आता है ईआर। ईआर का मतलब होता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। चार बार बोलिएगा याद हो जाएगा। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या होता है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। समझिए अब क्या होता है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो है वो कोशिका को फैला कर रखता है। जैसे कोशिका के अंदर वैक्यूल्स है, राजधानी है, ये सारी चीजें हैं। अगर कोशिका पचक गया तो ये तो दब के मर जाएगा सर। जैसे ये क्लासरूम है, अगर पचक गया तो आप लोग का क्या हाल होगा? खत्म कहानी आप लोग का हो जाएगा। तो इस क्लासरूम को पचकने से कौन रोक रहा है? ये पिलर जो है सर, क्या है सर? पिलर। मैं पूरा क्लासरूम है किस पे? हवा में है। पिलर हटा दीजिएगा तो खत्म कहानी हो जाएगी। ऊपर वाला दीवार से टच में ही नहीं है, ऊपर का जो शेड है वो दीवार से कहां टच में है? सारा का सारा चीज किस पर है? पिलर पर। किस पर है? पिलर पर। अगर पिलर गया चपाक से बैठ जाएगा, सब लोग मर जाएंगे। उसी तरह से ये पूरी कोशिका का पिलर कौन होता है? Endoplasmic reticulum. Endoplasmic reticulum. अगर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को हटा देंगे तो कोशिका एक गुब्बारा की तरह हो जाएगा, जिसका कोई शेप साइज नहीं रहेगा, कभी इधर कभी इधर। अब गुब्बारा में पानी भर के रख देंगे, क्या वो सीधा खड़ा रहेगा? अजीब हो जाएगा। तो उसी लिए उसमें पिलर लगाया गया। हमारे शरीर में पिलर है कि नहीं? है। दो सौ छह गो पिलर है। कितना पिलर है? दो सौ छह, जिसको हम और आप अपनी सामान्य भाषा में हड्डी कहते हैं। क्या कहते हैं? हड्डी। और अगर पिलर नहीं रहेगा ना तो जहां तहां भागने लगेगा। पेट देखते हैं, पेट, पेट में हड्डी है नहीं, तो पेट निकल जाता है। जैसे मेरा शुभारंभ हो गया है, पेट वगैरह मेरा निकलना चालू हो गया। अब देखिएगा किसी किसी का पेट जो निकलता है जाता है चौताल है, इसे इतना बड़ा हो जाता है पेट। अब उसे जब बिना पिलर का बहुत दिक्कत हो जाता है। मेरा बहुत जल्दी हो जाएगा लग रहा है नहीं, अभी लॉकडाउन था ना, लॉकडाउन में, लॉकडाउन में आदमी घर का खाना मम्मी दबा के खिलाते रहती थी, हर दो घंटा पे कुछ ना कुछ लेके चली आती खाने के लिए, ये खा लो, ये खा लो। अब यहाँ आ गया आदमी, अब टेंशन नहीं है। थोड़ा सा लॉकडाउन में मेहनत भी तो नहीं था ना, इसलिए निकल गया। तो देखिए पेट में पिलर उलर नहीं है तो इसका कोई सेफ साइज है नहीं, जहां तहां चल जाता है। <laughs> अरे कई कई को का मोटाता ऐसा तो इधर ई होता है, लगता है चूड़ीदार पैजामा है।
<laughs> यहाँ चार को परत जम जाता है। तो उसी तरह हमारे शरीर का कंकाल कौन होता है? जिस तरह हमारे शरीर को पचकने से कंकाल रोकता है, उसी तरह कोशिका को पचकने से कौन रोकता है? Endoplasmic reticulum. इसलिए कोशिका का कंकाल किसे कहते हैं? एंडोप्लाज्मिक। कोशिका को अंदर से सपोर्ट कौन देता है? Endoplasmic reticulum. विभाजन, पानी, परिवहन, ऊर्जा निर्माण, माइटोकॉन्ड्रिया। किसी को कोई दिक्कत नहीं है? आगे बढ़े। आगे का क्लास अब कल किया जाएगा। आज टाइम हो गया, बीच वाले लोग निकलेंगे पहले, रास्ता बनाएंगे। आज के लिए इतना ही, टाइम हो गया, पता ही नहीं चलता।